इस पीसी पेरिफेरल्स की अगर बात हो और mad catz का नाम ना लिया जाए तो भाई ये तो भाई नाइंसाफी हो जाएगी, क्योंकि Mad Catz make one of the best PC peripheral products in the market. And अभी हमें रिसेंटली इनके कीबोर्ड का भी वीडियो जो है वो दिया था। सो अगर आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड लेने का सोच रहे हैं then you gonna love the product. तो इसका आई बटन पे ये जो ऊपर है वहां पे मैं आपका लिंक दे रहा हूं, जाके आप चेकआउट करिए। नहीं अभी मत करना भाई, अभी आप यहाँ पे इनका जो सेकंड अमेजिंग प्रोडक्ट जिसकी आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं जो कि है आपका cat 7, क्योंकि हमारे काफी सारे जो सब्सक्राइबर है उनका आ, कमेंट आ रहा था कि भैया यार गेम controller जो है उसके बारे में हमें बताओ। सो भाई mad catz से बढ़िया कोई प्रोडक्ट हो नहीं सकता। एंड आज हमारे पास है इन्हीं का cat 7 जो कि है आपका wired gaming controller. And the best part about this कि 72% ऑफ पे आपको ये जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पे मिल रहा है। सो 2000 से भी कम में आपको बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे मिल रहा है। सो कैसे प्रोडक्ट है, क्या क्या फीचर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं, क्या आपको प्रोडक्ट लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। डब्बा खोल लेते हैं। ओके, सो कुछ इस तरीके का बॉक्स आपको यहाँ पे cat 7 का देखने को मिल जाएगा एंड mad catz की ब्रांडिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। कुछ इस तरीके का हमारा जो controller है वो हमें यहाँ पे मिलने वाला है। ओके, अनबॉक्स करने पे आपको सबसे पहली चीज़ यहाँ पे कुछ यूजर मैनुअल्स और uh, कुछ स्टिकर्स जो हैं वो कंपनी की तरफ से देखने को मिल जाते हैं एंड uh, इनका आप इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे जो गेम पैड है वो देखने को मिल जाएगा एंड काफी बढ़िया पैकिंग के अंदर हमारे को ये जो बॉक्स है वो मिल जाता है। मतलब आप बॉक्स खोलोगे ना आपको तभी पता चल जाएगा कि यार कोई क्वालिटी प्रोडक्ट जो है उसका आप यहाँ पे इस्तेमाल जो है वो कर रहे हैं। ओके, सो कुछ इस तरीके की बिल्ड में आपको जो गेम पैड है वो देखने को मिल जाता है। एंड अगर मैं यहाँ पे केबल की बात करूँ तो यार काफ़ी अच्छी थिक केबल जो है वो हमें यहाँ पे मिल रही है एंड खास करके ब्रेडेड केबल मिल रही है, तो यार क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया होने वाली है। आ, केबल की लेंथ की अगर मैं बात करूँ तो 8.2 फीट की केबल जो है वो आपको यहाँ पे मिल रही है, तो आपको किसी भी तरीके का इशू यहाँ पे केबल की लेंथ में नहीं मिलने वाला। दूसरी चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि जो आपकी केबल है वो यहाँ पे आपको डिटैचेबल मिल जाती है। सो कहीं गलती से अगर आपकी केबल ब्रेक हो जाती है या आपकी केबल ख़राब हो जाती है तो आप इस केबल को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं ताकि आपके गेम पैड को कोई भी प्रॉब्लम जो है वो यहाँ ना हो। यूजुअली क्या होता है, जो गेम पैड्स होते हैं उनमें जो वायर्स होती हैं वो डिटैचेबल नहीं होती है, जिसकी वजह से कहीं गलती से अगर आपकी वायर खराब हो जाती है तो आपका गेम पैड भी खराब हो जाता है। गेम पैड की बिल्ड की बात करूं तो it's quite good, काफ़ी अच्छे खासे वेट के साथ हमें यहाँ पे गेम पैड मिल रहा है एंड काफ़ी सारे बटन्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। मैं एक बार थोड़े से ये जो पेपर वगैरह लगे हुए हैं इनको हटा देता हूँ ताकि आपको जो एक लुक है वो ज़्यादा बढ़िया मिल सके। Okay, so matte black and piano black finish के अंदर हमें यहाँ पे जो पूरा गेम पैड है वो मिल रहा है। रेड एंड ब्लैक की थीम के साथ हमें यहाँ पे गेम पैड दिया गया एंड खास करके जो ये mad catz का लोगो है ना वो इसकी लुक को एकदम बढ़िया सा बना देता है। बैक साइड पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सिल्वर का कॉम्बिनेशन हमें यहाँ पे दिया गया है एंड पीछे की तरफ आपको यहाँ पे चार ट्रिगर्स मिल रहे हैं। सो, ज़्यादातर आपने देखे होंगे कि दो ट्रिगर्स पीछे की तरफ दिए जाते हैं, बट हमें यहाँ पे चार ट्रिगर्स जो हैं वो दिए जा रहे हैं। पीछे की तरफ आपको अलग से ऑन ऑफ के लिए बटन दिया गया है, आपको यहाँ पे एक बटन दिया गया है, नीचे की तरफ आपके पास बटन है जिनको आप कस्टमाइज कर सकते हैं।
आपके पास दो टॉगल्स हैं जिनको आप इस्तेमाल करेंगे गेमिंग के लिए। आपका ए बी सी डी जो बटन है वो हो गया, लेफ्ट राइट का बटन हो गया। तो 25 बटन का सेटअप जो है वो हमें यहाँ पे इस कीपैड के साथ मिल रहा है, जिसमें आपके जो बटन है वो कस्टमाइजेबल भी हैं। तो अगर आप अपने हिसाब से बटन्स को कस्टमाइज करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। सो, मतलब आप कितने फिंगर्स खेलना चाहते हो? यूजुअली लोग सिक्स फिंगर्स खेलते हैं, फोर फिंगर्स खेलते हैं, मतलब ये वाले चार होते हैं। बट यहाँ पे हमारे को मिडल में भी अलग से दो बटन जो हैं वो दिए गए हैं, तो चार के अलावा दो आपको यहाँ मिल गए। पीछे भी आपके पास जैसे मैंने बोला आपको चार जो है पीछे की तरफ कीज हैं वो देखने को मिल जाती है। सो, इसको फटाफट से करते हैं कनेक्ट एंड चेकआउट करते हैं कि गेम प्ले में ये कैसा वर्क कर रहा है। ओके सो गेम पैड की लुक की अगर मैं बात करूँ तो कुछ इस तरीके का आपको लाइटिंग एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे गेम पैड पे मिल जाता है। आपको यहाँ पे एक छोटा सा नीचे डिस्प्ले मिल जाता है जो कि इसकी लुक को काफ़ी प्रीमियम सा बना देता है, एकदम डिफरेंट सा बना देता है। एंड uh, जो अलग अलग कलर ऑप्शंस यहाँ पे दे रखे, कलर का कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज़ किया गया है वो इस कीपैड को बड़ा ही मज़ेदार सा बना देता है। ऊपर आपको यहाँ पे मैड कैट के लोगो में भी यहाँ पे जो ब्रांडिंग है उसके अंदर भी आपको रेड कलर की लाइट जो है वो देखने को मिल जाती है। ओके सो काफ़ी लोगों की क्वेश्चन ये होंगे कि भैया कस्टमाइजेशन का क्या सीन है। तो नीचे की तरफ मैंने आपको यहाँ पे दो बटन दिखाए थे। तो जो आपकी स्क्रीन है सामने, जैसे आप बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखेगा एलईडी ऑन ऑफ का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप एलईडी ऑफ या ऑन जो है उसको कर सकते हैं। तो एक बार हम ऑफ करते हैं तो ये वाला बटन आपको दोबारा प्रेस करना है, तो आप देखेंगे हमारी जो एलईडी है वो यहाँ पे हो गई है ऑफ। दोबारा से ऑन करने के लिए हम इसको ऐसे बटन दबाएंगे, प्रेस कर देंगे एंड हमारी जो एलईडी है वो यहाँ पे हो जाएगी ऑन। ओके, अब हमें कस्टमाइजेशन करनी है, लाइक मैक्रोज वगैरह सेट करनी है, हमें प्रोफाइल सेट करनी है। तो उसके लिए जो यहाँ पे आपका ये बटन दे रखा है इसको आपने प्रेस करना है एंड आप यहाँ पे चेकआउट करेंगे, नॉर्मल हो गया, प्रोफाइल वन हो गया, प्रोफाइल टू हो गया, मैक्रो हो गया एंड आपका टू हो गया। तो आप अलग अलग यहाँ पे जो अपनी प्रोफाइल्स हैं, मैक्रोज है वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं एंड दोबारा से आप उसको प्रेस कर देंगे बटन को तो आपका जो भी आप सेटिंग करेंगे वो सेट हो जाएगी। एक स्पेशल फीचर जो कि आपको इस प्राइस रेंज में किसी और controller में नहीं मिलता, आपको यहाँ पे गेम पैड मोड के अलावा एक्सबॉक्स मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसके लिए आपको एक डेडिकेटेड स्विच जो है वो controller की बैक साइड पे दिया गया है, जिसको हम X input and direct input भी कह सकते हैं। आपके पास ये जो एनालॉग स्टिक्स होती हैं इनकी सेंसिटिविटी भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो नीचे जो हमारे पास यहाँ पे दो स्विचेस दे रखे हैं इसके थ्रू आप यहाँ पे चेकआउट करेंगे, जैसे ही मैं इनको मूव करूंगा तो हमारी यहाँ पे सेंसिटिविटी जो है वो माइनस या प्लस में चेंज हो जाएगी। तो अपने हिसाब से जो भी आपकी स्टिक में आपको सेंसिटिविटी ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे इस गेम पैड में एडजस्ट कर सकते हैं। ओके सो हमारी गेम हो गई यहाँ पे ready. Last of Us part one हम यहाँ पे खेल रहे हैं। controller हमारा यहाँ पे हो गया रेडी, controller से हम यहाँ पे खेलने लगे। बी हमने दबाया, बैक पे आ गया एंड ये ऊपर से हमें यहाँ पे मार रहा है। तो हम यहाँ पे इसको आ, सीधा सीधा इसको फेंक भी सकते हैं। तो ये क्या पीछे गया और हम यहाँ से इसको सीधा ऐसे करके गोली भी मार सकते हैं। तो ये एक ऑप्शन आप देखेंगे। सो काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स टाइम हमें यहाँ पे मिल रहा है। तो मूवमेंट आप यहाँ पे चेकआउट करो तो मूवमेंट के अंदर हमें यहाँ पे काफ़ी सही चीज़ मिल रही है। क्राउच हो रखा है तो क्राउच एक बार ही हटाते हैं, थोड़ा भागते हैं यहाँ से।
सो movement काफ़ी बढ़िया यहाँ पे गेम पैड के अंदर हमें मिल जाती है। सो, अगर आपने गेम पैड से गेमिंग नहीं करी तो भाई आपने फिर ज़िंदगी में कुछ नहीं करा क्योंकि गेम पैड से गेम खेलने का मज़ा जो है वो अपना अलग ही होता है। इस प्राइस रेंज के अंदर सबसे पहली चीज़ मुझे ऐसी पैकेजिंग जो है वो अभी तक किसी और प्रोडक्ट में नहीं मिली। हमने काफ़ी सारे गेम पैड्स रिव्यू करे हैं। मोस्टली इसी प्राइस रेंज के अंदर करे हैं एंड ऐसी पैकेजिंग अभी तक तो देखने को नहीं मिली। दूसरी चीज़ जो कि मुझे काफ़ी सही लगी that is the customizable option की यहाँ पे आपको इस गेम पैड के अंदर काफ़ी सारे कस्टमाइज करने के ऑप्शन जो है वो मिल जाते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी सही है, आप प्रोफ़ाइल सेट कर सकते हैं, आप मैक्रो सेट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से बटन्स को पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं। तो वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जो है वो मुझे यहाँ पे लगी। तीसरी चीज़ जो मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगी that is the size of the cable and the quality of the cable braided cable यहाँ पे दी है, काफ़ी थिक केबल हमें यहाँ पे मिल रही है। एंड आठ फीट की लेंथ जो है वो आपको यहाँ पे इस केबल के साथ मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी सही है। अब काफ़ी लोगों के क्वेश्चन ये होंगे कि भैया यार इसका प्राइस क्या आ रहा है, दो हज़ार रुपये से कम तो आपने बताया बट एक्चुअल प्राइस क्या है? तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि सेवेंटी टू परसेंट का ऑफ़ जो है वो इसकी एमआरपी के ऊपर आपको मिल रहा है। एंड आप गेस करो कितना होगा? तो मैं बता देता हूँ, सत्रह सौ सत्तर रुपए one thousand seven hundred and seventy rupees का आपको ये जो प्रोडक्ट है, वो यहाँ पे मिलने वाला है। तो गाइज़ अगर आप लोग भी ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो इसका बाइंग लिंक मैं आपको दे रहा हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन पे, जहाँ से जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं एक और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव मजेदार वीडियो के साथ। टिल then देखिए, गॉड ब्लेस, बाय बाय।
They call me a god.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test.